Hi friends, welcome to learn academy. तो finally West Bengal polytechnic admissions 2024 यहाँ पे Official Notifications आ चुके हैं। चाहे आप टेंथ के बाद Jexpo की एग्ज़ाम्स दें या आप आईटीआई के बाद लैटरल एंट्री करें, ठीक है, तो सभी इन्फॉर्मेशन जो है आज के इस वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करूंगा कि कब से कब तक फॉर्म फिलअप होंगी, कब एंट्रेंस एग्जाम्स होंगी, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, कौन-कौन से ब्रांचेज होती है हमारे वेस्ट बंगाल के पॉलिटेक्निक कॉलेजेस में, कितनी कॉलेजेस हैं, और भी कई सारी इन्फॉर्मेशन जो है इस वीडियो में आपके साथ मैं West Bengal polytechnic admission से रिलेटेड जो है शेयर करने वाला हूँ। तो जानने के लिए इस वीडियो को कंप्लीट आप एंड तक वॉच कीजिएगा। साथ ही साथ हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा। साथ ही साथ Telegram ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे आप सभी क्वेश्चंस हमसे पूछ सकते हैं। साथ ही साथ हर एक इन्फॉर्मेशन जो है वहाँ पे मैं शेयर करता रहता हूँ। तो चलिए आज की इस वीडियो को जो है स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ये रहे official notifications West Bengal state technical vocational education and skill development की Official Notifications, ठीक है। एडमिशंस पॉलिटेक्निक फर्स्ट ईयर दो हज़ार चौबीस पच्चीस सेशंस के लिए जो डिप्लोमा इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी डिफरेंट डिसिप्लिन्स में आप जो है कर सकते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले बता दूं जो है फॉर्म फिलअप की ऑनलाइन एप्लीकेशंस की डेट है वो ऑलरेडी यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है आप लोगों के लिए 23 फरवरी से। वेबसाइट जो है ये दो वेबसाइट को आप लोगों को फॉलो करना है, S C V T West Bengal dot in और S C V T V E S D dot W B dot government dot in के वेबसाइट तक। और लास्ट डेट जो है 15 मई तक जो है आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। लगभग आपको 3 महीने की समय दी जाती है आपको हर साल पॉलिटेक्निक में अप्लाई करने के लिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिएगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करूँ तो लगभग आप सारे ही, अगर आप टेंथ के बाद अगर आप डिप्लोमा करना चाहते हैं तो आप लोगों को एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होता है, जो Jexpo नाम से एंट्रेंस एग्ज़ाम्स होती है। इस पर कोई अपर एज लिमिट नहीं होती है और टेंथ के लिए ड्यूरेशंस 3 साल रहती है, ठीक है। लेकिन आपको एलिजिबिलिटी आपको टेंथ के साथ फिज़िक्स, केमिस्ट्री, फिज़िक्स मतलब साइंस और मैथ की कॉम्बिनेशंस आपकी होनी चाहिए, तो आप Jexpo एग्ज़ाम्स के लिए एलिजिबल हैं। साथ ही साथ ब्रांच की बात करूँ तो यहाँ पर बहुत सारी ब्रांचेज हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखिएगा जैसे कि एग्रीकल्चरल, एग्रीकल्चरल ऑटोनॉमिक्स, ठीक है, chemical, civils, computer science, technology, ठीक है, मैकेनिकल जैसे काफ़ी सारे यहाँ पर आप लोगों को ब्रांचेज मिलती हैं, ठीक है। तो इन सारे ब्रांचेस से आप कर सकते हैं। अगर वही मैं लैटरल एंट्री वालों की बात करूँ जो आईटीआई के बाद और या ट्वेल्थ विथ साइंस से होते हैं, वो भी यहाँ पर डायरेक्ट सेकेंड ईयर में उनकी एंट्री लेती है। बस यहाँ पे क्राइटेरिया सेम होते हैं, लेकिन ब्रांच यहाँ पर सभी का सेम होता है। यहाँ पे देखिए फॉर्म अप्लाई करने के लिए आप लोगों को फोर फिफ्टी रुपीज़ जो है आप लोगों को लगेंगे यूआर वालों की, और जो और जो कन्याश्री की होंगे वो दो सौ पच्चीस रुपये जो है पेमेंट कर सकते हैं। ये कौन-कौन से बोर्ड वाले यहाँ पे एलिजिबल हैं, देखिए आप इंडिया से कहीं भी हैं आप इस फॉर्म के एंट्रेंस एग्जाम्स में बैठ सकते हैं, ठीक है। इतनी सारी यहाँ पे स्टेट वाइज यहाँ पे जो टेंथ की जो बोर्ड होते हैं वो यहाँ पर लिस्टेड आपको दे दिए गए हैं, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए एस सी एस टी से अगर आप अदर स्टेट है वेस्ट बंगाल के अदर कैंडिडेट है तो आप लोग एस सी एस टी यहाँ पर एलिजिबल नहीं होगा, चाहे ओ बी सी हो। आप अगर वेस्ट आप अगर वेस्ट बंगाल से बाहर हैं तो आप किसी भी कास्ट से हो, आप यहाँ पर general candidate he as a treat होंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे साफ साफ ये चीज़ लिखा हुआ है जो मैंने आप लोग को अभी बताया, ठीक है। इसके बाद कन्याश्री के लिए फिफ्टी परसेंट से जो है रजिस्ट्रेशंस और फीस जो है वो वेब रहती है, यानी छूट दे दिए जाते हैं, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर बात करूँ एडमिशन्स के दौरान कोई भी कलर ब्लाइंडनेस नहीं होनी चाहिए, फिजिकली मेंटली फिट होना चाहिए, जिस तरीके से टेक्निकल कोर्स में यहाँ पर ऑलरेडी मांगी जाती हैं। फ़ीस की बात करूँ तो देखिए गवर्नमेंट कॉलेजेस में अगर आपकी एडमिशन्स होती हैं तो फिफ्टी रुपीज़ पर मंथ आपकी फ़ीस होंगी। वहीं अगर सेल्फ फाइनेंस कॉलेजेस में होती है काउंसलिंग्स के थ्रू तो पंद्रह सौ रुपये पर मंथ होती है, और अगर आप अंडर मैनेजमेंट कोटा के अंदर से करेंगे तो आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड जो है यहाँ पर आपको पर मंथ फ़ीस आप लोगों की लगने वाली है। रजिस्ट्रेशन किस तरीके से आप लोग को फॉर्म फिलअप करना है वो स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को एक फॉर्म फिलअप में करके दिखा दूंगा। वहीं पर यहाँ पर रिजर्वेशंस की बात करूँ तो एस सी एस सी के लिए यहाँ पर twenty two percent, S T के लिए छः परसेंट सीट रिजर्व रहती है, वुमेन के लिए ट्वेंटी टू पर, ट्वेंटी परसेंट के आसपास सीट जो है यहाँ पर रिजर्व रहती है, ठीक है। वहीं पे यहाँ पे सभी ये यहाँ पर ई डब्ल्यू एस भी जो है आप लोगों को देखने को मिलेंगे रिजर्वेशंस की। ये सारे यहाँ पे फॉर्मेट दिए गए हैं जिस फॉर्मेट में आपको एस सी एस टी जो भी है यहाँ पर ई डब्ल्यू एस के भी हैं, ठीक है। और देखिए यहाँ पर लिस्टेड ऑफ कॉलेजेस है, government government of West Bengal के अंदर कितनी सारी गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, ये सारी लिस्टेड है यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट वाइज वेस्ट बंगाल की। वहीं यहाँ पर नीचे आप आएंगे तो फिर यहाँ पे सेल्फ फाइनेंस कॉलेजेस यानी प्राइवेट कॉलेजेस कितनी है डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पे आपको लिस्ट करके जो है दे दिए गए हैं, ठीक है। तो यही सब कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट थे, ठीक है। यहाँ पर जो है फॉर्म फिलअप आप लोगों के लिए स्टार्ट हो चुका है यहाँ पर, ठीक है। फॉर्म फिलअप किस तरीके से आप लोग को अप्लाई करना है उसके ऊपर मैं एक कंप्लीट वीडियो बना दूंगा। अब बात है कि इनकी जो एंट्रेंस एग्जाम होती है इसमें यहाँ पे कहाँ से आती है। टेंथ लेवल की आप मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और अगर आप तैयारी है तो इन इन्हीं से ही जो है आप लोगों की एंट्रेंस एग्जाम्स में पूछी जाती है, ठीक है। जिनका जितना अच्छा मार्क्स होगा काउंसलिंग में मतलब रैंक होगा, उतना अच्छा कॉलेज आप लोगों को अलॉट किए जाएंगे, चाहे आप Jexpo की एग्ज़ाम दें या Voclet की एग्ज़ाम दें। चलिए यहाँ पे मैं Voclet की जो है Official Notifications में ओपन कर लिया हूँ। यहाँ पे कुछ चीज़ में चेंज होती है, जैसे देखिएगा यहाँ पे डायरेक्ट आप अगर Voclet की एग्ज़ाम देंगे, अगर आप आईटीआई के स्टूडेंट हैं तो टू ईयर आईटीआई वालों जो है यहाँ पे सिर्फ डिप्लोमा कर सकते हैं। सेकेंड ईयर में आप लोगों की एंट्री होती है डिप्लोमा में। और यहाँ पे जो भी साइंस लिए हैं, जो साइंस बैकग्राउंड से हैं, वो भी यहाँ पर दो साल की लेटरल एंट्री में आ सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा कुछ कॉलेज, कुछ डिप्लोमा के ब्रांचेस हैं जो यहाँ पर ब्रांच है जो आप लोगों की ये सब सारी सब्जेक्ट्स यहाँ पे मैंडेटरी रहता है, तो ही जो है ये सारी कोर्स आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जो भी डिटेल्स मैंने आपको आगे बताई है वो सभी डिटेल्स यहाँ पर सेम रहती हैं, ठीक है। और एंट्रेंस एग्जाम्स में क्या होगा उसका मैं एक आप लोगों को मैं एक प्रोवाइड ज़रूर देने का कोशिश करूँगा कि एंट्रेंस एग्जाम्स में क्या आई का आ, आ, आता है, साथ ही साथ कौन सा बुक्स आप लोग फॉलो करें जो आप लोग की एंट्रेंस एग्जाम्स में आप लोगों की रैंक अच्छे हो, चाहे आप कहीं कोई भी स्टेट से हो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। बट अगर आप S C S T O B C से हैं तो वेस्ट बंगाल में आप लोग जनरल कैंडिडेट ऐसा ट्रीट होंगे, चाहे आप बिहार से अप्लाई करें, झारखंड से करें, आसाम से करें, किसी भी राज्य से करें, उससे मैटर नहीं है, ठीक है। तो चलिए यही सब कुछ इन्फॉर्मेशंस थे। कोई भी क्वेरी या डाउट है तो ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। साथ ही साथ हमारे Telegram ग्रुप पे ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।